हलो एव्रिवन दोस्तों वेल्कम टू दिस प्लास मेरा नाम पूनम शर्मा है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉमन वेल्थ गेम्स की जी हाँ 2022 के कॉमन वेल्थ गेम्स बर्मिंगम में आपके हुए जो कि अभी कम्प्लीटली समाप्ती हो चुकी है इसलिए ये वीडियो में थोड़ा लेट बना रही हूँ ताकि सारे मेडल्स के बारे में मैं आपको बता सकूँ तो चलिए जानते हैं आज के इस वीडियो में कि किसने कितने गोल्ड लिये इंडिया को कितने गोल्ड मिले हैं ये सारी चीज़े आज के इस वीडियो में जानेंगे तो उमीद करूंगे कि आपको आज का सेशन डिफिनेटली बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है तो दोस्तों पहले ही बता दूं, इंडिया ने टोटल 61 मेडल्स लिये हैं, जिसमें गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉंज तीनों हैं, तो कैटेगरी वाइस हम लोग सारी चीजों को अभी देखेंगे, तो थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, और पहले थोड़ी कॉमन जानकारी ले ले तो यह आपको याद रखना है, उसी के साथ साथ आपको मैं बता दू, कि इन गेम्स में सुटिंग विर्कुल भी नहीं थी, एक्चुली सुटिंग से क्या होता है, कि हमारे जो मैडल्स की संक्या बढ़ जाती, क्योंकि अभी तक का हित्यास रहे, बारत से सबसे ज़्याद तो वो भी इसमें सामिल नहीं थे, तो यह भी एक कहीं न कहीं रिजन भी है, वैसे तो हमने पूरे 61 मैडल लिया और पूरे विश में अपने देश का परचम लहरा दिया, पर लेकिन उसी के साथ साथ अगर सुटिंग और जैबलीन वगेरा होता, तो यह मैडल्स की संक्या और बढ़ जा थी, अगर मैं आपको बताओं कि लास्ट जो यह हुआ था, 2018 में हुआ था, टेके, 2018 में हुआ था, इसे गोल्ड कोस 2018 के नाम से भी जाना जाता है, इसमें इंडिया ने टोटल 66 मैडल लिये थे, जिसमें कि मैं आपको बताना चाहूंगी कि टोटल आपके जो वहाँ पे पाटिसिपेशन थे, अभी इंडिया चौथे नंबर पे है, यानि कि फोर्थ नंबर पे है, इंडिया तीसरे नंबर पे था, आफ्टर ऑस्टेलिया एंड इंगलेंड के बाद में, ठीक है, 2018 में, तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि हमारे विनर्स के नाम थो दिलाया था, जो कि सिल्वर था, ठीक है, इन्होंने 55 kg मेंस केटेगरी में बेट लिफ्टिंग का वार्ड ली, मतलब सिल्वर मेडलिस्ट रहे, इसके बाद गुरु राजा जी ने ब्रॉंज मेडल लिया बेट लिफ्टिंग में, इसके बाद भारत का तीसरा और पहला गो अचिता ने भी आपका बेट लिफ्टिंग में 33 kg में यह आपका मेडल लिया है, इसके साथ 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 शुशीला देवी ने सिल्वर मेडल लिया जूडू में 48 केटेगरी में इसके साथ साथ इंडियन विमें टीम जो कि लॉन बाल्स में इन्होंने 4 वुमें ने आपक ऐलल Tennis इसने भी गल्ड लिया बाकी सिल्वर और ब्रांज के आप लिफ्ट देखी रहे हैं 37 सुधिर ने पैरड लिफ्टिंग में है वी पैरलिफ्टिंग में पैरा पावर लिफ्टिंग में इन्होंने गल्ड लिया है उसके साथ साथ आप दो मैं बता दूँ भजरंक बजरंग पुनिया ने 65 kg फ्री स्टाइल रेसलिंग में गोल्ड इंडिया के लिया है बाकी प्रियंका गोश्यामी सिल्वर एथिलेट में इन्हों ने आपका 10,000 मीटर रेस के अंदर वॉक रेस में गोल्ड लिया है अभिनास सिब्बल ने भी सिल्वर लिया है 3000 मीटर आपका इस ट्व प्लेसेज में आपका अथिलेट में इन्हों ने सिल्वर लिया इसी के साथ साथ विनेश स्चोन फोगाड सिस्टर रेसलिंग 53 kg फ्री स्टायल में गोल्ड लियाystem नवीन इन्होंने भी freestyle 74 kg men's wrestling में लिया गोल्ड इसके साथ साथ बाकी रवी कुमार दहिया इन्होंने 57 kg freestyle wrestling men's में गोल लिया बाकी silver और आपका bronze के list आप लोग देखी रहे हैं इसी के साथ साथ पॉल इन्होंने man's double jump में athletes में गोल लिया है नीतू ने गोल लिया है boxing में 48 kg minimum weight के अंदर अमित ने गोल लिया है 51 kg fly weight के अंदर boxing के अंदर इसके बाद जरीन ने भी गोल लिया है women's 50 kg light fly weight में boxing के अंदर इसी के साथ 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 ट्रेसा जॉली ने भी लिया है तो ये भी याद रखना है पीवी सिंदू ने women's singles में बैडमिंटन में गोल लिया है लक्सेशे ने man's single बैडमिंटन में गोल लिया है तो चिराख सेटी ने भी गोल लिया है man's double में बैडमिंटन में man's hockey टीम ने silver लिया है man's hockey में इसके साथ साथ आपका सरद कमल ने भी गोल लिया है, मैं सिंगल टेबल टैनिस के अंदर, तो दोस्तों ये सारे आपको मैंने नाम बता दिये हैं, और बागी जो नाम नहीं बता है, यहां कम्प्लेट लिस्ट दे हुए, आप इसे स्किन सौर्ट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, जो भी आपको convenient लगे उस recording आप कर लीजेगा, उसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहूंगी, commonwealth games में इंडिया ने total कितने medal किस category में लिया है, यह भी मैं आपको बता दू, इंडिया के अंदर weightlifting की, अगर मैं बात करती हूं, तो total 10 weightlifting में मतलब medal मिले है, 3 gold, 3 silver और 4 bronze, तो ह double tennis में total 5 लिये है, 3 gold, 1 silver और 1 bronze, badminton में total 6 है, 3 gold, 1 silver, 2 bronze, उसी के साथ साथ पावर, sorry, para powerlifting में total 1 लिया है, gold, ठीक है, जिसका नाम अभी मैंने आपको यहां पर बताया भी था, ठीक है, तो चलिए, उनका नाम था सुधीर, जिन्होंने gold basically weight के लिया, ठीक है, इसके बाद हम बा boxing की, तो boxing में total 7 medal है, 3 gold, 1 silver और 3 ही bronze, उसी के साथ साथ wrestling में सबसे ज्यादा gold लिये गए है, जो की total 12 संख्या है, 6 gold है, 1 silver और 5 bronze medal इसमें दिये गए है, hockey के अंदर total 2 है, 1 silver, 1 bronze, cricket के अंदर total 1, जो की है, आपका silver, ठीक है, तो total gold जो मिले है, 22 total gold इंडिया ने लिये है, 16 silver और 23 bronze medal लिये है, इसलिए पूरी जो total संख्या हो गए, 61, तो total मिला के 61 medal इस बार के Commonwealth Games 2022 में लिये गए है, जिसमें 22 gold, 16 आपके silver और 23 हो गए bronze medal, ठीक है, तो दोस्तों अमीद करती हूँ कि आपको ये सारा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, और everything आपको के लिए हो ग जाए है, किस किलाडी को कौन सी फिर्ड में silver मिला है, ये कभी नहीं पूचा जाएगा कि इंडिया ने total कितने medals लिये है, वैसे आपको पता होना चेह, इंडिया ने total 61 लिया है, पर ये कभी नहीं पूचा जाता, कितना gold लिया है, आपको इस पेसिफिक लिए कौशन पूच पर मेलट सकता है क्या ने बराउंज रिया है कि उन्स पूछ आपको म्लब कॉन सा को डेटिक्री के दिचये स्टाइल तो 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 इस तरह के प्रैस्टाइल में बनते हैं इसलिए यह तेबल बहुत of love and care, अगर आपको कोई doubt होता है, या कोई भी query होती है, तो आप नीचे comments session में लिख के मुझे बता सकते हैं, हम आपके सभी comments पढ़ते हैं, जो भी आप करते हैं, इसलिए आप अपना doubt या query सब लिख सकते हो, अगर अच्छा लगा हो, तो इसे share कर देना, ठीक है, और like भी कर देना, thank you so much guys, we lots of love and care, thank you so much